नमस्कार दोस्तों, मैं विनीता सिन्हा अपने चैनल के माध्यम से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, आज मैं tarot card reading में बात करूँगी colour symbolism पर। इन रंगों का टैरो में क्या मतलब है, क्योंकि आप सब देख रहे हैं कि हर कार्ड अलग अलग रंगों के हैं, तो कुछ तो मीनिंग होगी इन अलग अलग रंगों का। दोस्तों, टैरो में colour symbolism को समझना tarot card पढ़ने का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। तो चलिए आज जानते हैं टैरो में कुछ रंगों के मीनिंग के बारे में, और आपको मैं दिखाती हूँ टैरो में रंगों पर ध्यान देने से कार्ड के बारे में आपकी समझ और बढ़ जाएगी। मैं आपको यहाँ बता दूँ कि मैं यहाँ मूल रूप से राइडर वेट टैरो डेक की कलर की बात कर रही हूँ। सबसे पहले बात करते हैं लाल रंग की। कई टैरो डेक चटक लाल रंग के हैं, जिसमें कुछ पावरफुल फिगर भी हैं, जैसे मैजिशियन, एम्परर और जस्टिस के फिगर लगभग लगभग एक समान हैं। ये सभी लाल रंग के कपड़े पहने हुए हैं। वे लाल रंग क्यों पहने हुए हैं, कभी सोचा आपने? क्योंकि लाल एक पावर कलर है। यह power, passion, ability, leadership, action, pleasure, radiance and love को रिप्रेजेंट करता है। दोस्तों, लाल वास्तविक जीवन में कई लोगों के लिए एक पावर का कलर भी है। इस तरह यदि आपके पास एक इम्पॉर्टेंट डेट, प्रेजेंटेशन या इवेंट आ रहा है और वाकई में आप एक बोल्ड कॉन्फिडेंस से भरे हुए बयान देना चाहते हैं वहाँ, तो आप रेड ड्रेस, रेड लिपस्टिक का ऑप्शन चुन सकते हैं। दोस्तों, रेड कलर के पीछे की शक्ति हमारे कलेक्टिव अनकॉन्शियस में निहित है और टैरो जो है वो यूनिवर्सल ह्यूमन एक्सपीरियंस को रिप्रेजेंट करता है। यही कारण है कि डेक उसी तरह लाल रंग को शामिल करता है। उसी तरह रेड टैरो में पावर को रिप्रेजेंट करता है, जैसे एट ऑफ कप पर आप ध्यान दें। यहाँ व्यक्ति लाल रंग के कपड़े में है और लाल जूता भी पहना है। क्या कभी आपने सोचा कि ऐसा क्यों है? तो जानते हैं, एक बहुत ही गूढ़ बात छिपाए हुए है यहाँ।
यहाँ सिचुएशन में सब कुछ भरा पूरा हुआ है और व्यक्ति सभी चीज़ों को पीछे छोड़कर जा रहा है। ऐसा करने के लिए बहुत ही हिम्मत और शक्ति चाहिए व्यक्ति के अंदर। यही कारण है कि यहाँ व्यक्ति को लाल रंगों में रंगा गया है। है ना बहुत ही गहन और गूढ़ बात जो शायद आप नहीं जानते होंगे। अब इन रंगों की गहनता को जानकर आपकी tarot card की नॉलेज बढ़ गई ना, तो कार्ड को रीड करते समय रंगों की गहनता के तरफ ध्यान देना बहुत ही जरूरी है। अब जानते हैं पीले रंग की सिंबोलॉजी को। डेक में कई सारे कार्ड ऐसे हैं जो चटक पीले रंग के हैं, जैसे four of wands, the sun, queen of wands आदि। पीले रंग का सिंबॉलिक अर्थ सूर्य से आता है। तो चलिए टैरो डेक में सन कार्ड से जानते हैं और सूरज हमें गर्मी और रोशनी देती है। पीला रंग जो है वो positive, optimistic, bright and happy को रिप्रेजेंट करता है। वहीं हम देखें four of wands super yellow card है। यह कार्ड जॉयफुल सेलिब्रेशन और यूनियन को दर्शा रहा है। शायद एक शादी या घर वापसी की घटनाएं हैं जो बहुत ही उज्जवल और भविष्य में खुशी और आशावादिता को दिखा रहा है। फिर देखें क्वीन ऑफ वैंड्स को। यहाँ रानी पॉजिटिव और ब्राइट है। जहाँ वह बैठी है चारों तरफ रोशनी है क्योंकि वह पीले रंग में रंगी हुई है। इस तरह दोस्तों colour symbolism को समझकर कार्ड को समझना और पढ़ना आपके बुद्धि को और भी समृद्ध करता है। इसके साथ ही अब मैं विदा लेती हूँ। मिलती हूँ इससे आगे की रंगों की जानकारी के साथ। तब तक आप मेरे वीडियो को देखें, लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी आप।